हरी ओम वेलकम टू शितल सन्नपूर्णा कीचन आज हम विंटर स्पेशल रागी लड्डू बनाएंगे आए अब हम रेसिपी शुरू करते हैं यहां मैंने दो चम्मच घी लिया है यहां पर मैंने एक बाउल रागी का आटा लिया है इसको नाचनी भी बोलते हैं अब यह दर हैं यहां रागी और तो हमें खैना होना चाहीए औहुट हएलू है और बच्चों को और लेडिस को तो हमें देना ही चाहिए यह फूड ऐसे में dall के लिए इiage के बहुत कैल्स Woo thing कर दो कहत single होता है प्रोटीन की मात्रा भी बहुत होती है और इस फूल ओ वायन होता है। अंजिम कीजिए लेकिन एक रोटी भी हरोज एक खानी चाहिए एक खुद का मेरा experience मेरा हीमोगलोविन बहुत ही कम हो जाता था तो मैंने इसका इंटेक शुरू किया तो अभी मेरा हीमोगलोविन काफी stable रहता है ग्रह से मैंने चार चमश नारियल का बुरादा लिया है और यहां पे मैंने मिक्सर में काजू का पम बड़ में बना लिया है यहां पे मैंने काजू का पाउडर बना करके डाल सकते इसमें या तो आप मूम फली का अच्छी तरह से सेख के फिर उसका पाउडर भी आप बना के इसमें डाल सकते हैं कि अब में यहां पर थोड़ा सा जाइफल पाउडर डाल दूंगे इसमें अब इसकी खुश्बू नहीं आ रही है हम और दो तिन मिनिट अच्छी तरह से सीट लेंगे अब यह रेड़ी है और इसमें से बहुत अच्छी खुश्बू भी आ रही है अब हम गैस बंद कर देंगे वगी कड़े ले लिए इसके अंदर मैं यह गूट डाल रही हूँ अब स्वाद अनुसर कम ज़्यादा कर सकते हैं हमारे यह ज़्यादा कोई मिठा खाता नहीं है इसलिए मैं आधी कटोरी लिए और आधी कटोरी से कम थोड़ा सा पानी डाल दूंगे अब इसे अच्छी तरह से पीगल जाने देंगे अब यह अच्छी तरह से मेल्ट हो चुका है हम चेक कर लेंगे एक तार खिचने से पहले हम गैस बंद कर देंगे हमें एक तार नहीं चाहिए बस एक तार खिचने की तयारी हो और हम गैस बंद कर देंगे अब यह रेडी है हम गैस बंद कर देंगे थोड़ा सा रूम टेंपरेचर पे थंड़ा हो चुका है हमें इसे बहुत ज्यादा थंड़ा ने करना है अब यहां पे मैं थोड़ा सा पिस्ता डाल देंगे और हमने जो गुड़ का सीरप बनाया था वो इसमें डाल देंगे बस अभी इतना डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे अब हम इसके लड़ू बना लेते हैं इस तरह से हम सारे लड़ू बना लेंगे एलदी रागी लड़ू टेस्ट में बहुत ही फेंटास्टिक हुए बच्चे भी पसंद करेंगे और बड़े भी पसंद करेंगे अगर आपको मेरी रेसीपी अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब थैंक्स फर वाचिंग